हेलो गाज में हूँ ब्स्रेंहोंएक, अपने ही चानल पे प्याज में हूएक में और मैं आज इस वीडियो में 1 प्लस 5 एज के बारे में कुछ शेर करने वाला हूँ तो इस वीडियो को मैं शुडू करने वाला हूँ पूरा वीडियो पूरा देखना बीच में छोड़ मत देना तो आप लोगों का ही loss होने वाला है आप लोगों को पता नहीं चलने वाला है वो 1 प्लस 5 Edge होने का वाला है तो इस वीडियो को मैं शूड़ू करने वाला हूँ उससे पहले hit that like button thousand likes के लिए मैं wait कर रहा हूँ वो golden like button thousand likes ठीक है और subscribe करना मत भूलिएगा अगर आप इस चैनल में ने होतो आगे ऐसा ही वीडियो में बनाता रहूँगा तो मिस्स नहीं करने तो मैं इस वीडियो को शुड़ू करने वाला हूँ जैसे कि मैं वोल रहा था 1 प्लस 5 Edge के मारे में इस वीडियो में मैं बोलूँगा तो 1 प्लस 5 Edge 5.5 इंच का स्क्रीन Quad HD का स्क्रीन होने वाला है तो obviously 1 प्लस 5 Edge का स्क्रीन है वो Edge होने वाला है जैसे Samsung Galaxy S7 Edge का है डिजेन अलग है पीछे fingerprint scanner को move कर दिया गया है सामने जो था वो home button उसको change करके OnePlus का logo दे दिया गया है जो home button का काम करने वाला है डिजाइन में change है अच्छा है दिक अच्छा रहा है जो leaks है उसके उपर ही में इस वीडियो को बना रहा हूँ तो ऐसा कुछ नहीं कि OnePlus टीम ने मुझे inform किया है या वगड़ा वगड़ा जो leak है जो rumors है उसके उपर ही में इस वीडियो को बना रहा हूँ तो ऐसा कुछ में जो बोलूँगा जो में बोल रहा हूँ वो होने वाला है ऐसा कुछ guarantee नहीं है मैं guarantee नहीं दे सकता यह rumors है rumors change भी हो सकता है company और कुछ बना भी सकता है यह one plus five edge हो भी नहीं सकता यह भी हो सकता है तो मैं जैसा बोल रहा था one plus five ने decide यह one plus five edge में जो processor है वो qualcomm snapdragon 835 का होने वाला है six या eight GB eight GB first time right six GB one plus first time लेके आया था market में पुरा history देखोगे तो history में अगर मैं थोड़ा जाओ तो one plus जो one plus one आया था इंडिया में वो था April के समय 2014 में और हाँ तीन सार होने वाला है one plus three तो बहुत ही successful था one plus three टी फिल लेके आया one plus ने one plus two उतना successful नहीं था तो वो सब phones के बारे में मैं आज इस वीडियो में नहीं बोलने वाला जो में बोलने वाला हूँ one plus five edge है one plus five edge बहुत ही अच्छा दिख रहा है जो rumors है जो leaks है उसके उपर में बोल रहा हूँ जो phone है वो बहुत ही अच्छा होने वाला है dual camera होने वाला है जो secondary camera होगा dual camera में वो 12 megapixel का होने वाला है aperture lens का पता नहीं कितना aperture होगा कितना अच्छा camera का lens होगा पर 12 megapixel का lens होगा ये पता है मुझे optical image stabilization है electronic image stabilization stabilization दिया जाएगा और face detection autofocus भी दिया जाएगा अच्छा है जो 12 megapixel का camera का में बारे में बोल रहता हो वो ultra ultra wide lens होने वाला है कुछ खास नहीं बहुत सारे phones में हम लोग देखे है तो ये feature लाने वाला है oneplus भी और 25 megapixel का जो primary camera है वो होने वाला है dual camera के का बाती में कर रहा हूँ और जादो कुछ नहीं है points बना है उसमें sleek design है innovative है जो corning gold across 5 है वो यूज होने वाला है protection के लिए इंप्रूफ low life photography बोल रहे करेंगे यह होने वाला है phone में तो यहीं है ultra thin camera bump कुछ अच्छा feature तो में नहीं बोलने वाला तो ठीक है design में बहुत ही अच्छा होने वाला है 4100 mAh battery होने वाला है और dash charging भी तो यही सब है मुझे अच्छा लगा design और जो OnePlus का logo है वही होम बटन होने वाला है तो यह design बहुत ही अच्छा है तो इस वीडियो को मैं यहीं एंड करने वाला हू चलिये subscribe कीजे आगे ऐसे ही वीडियो में लाता हूंगा तो अगर आप लग मिसनें करना चाहते तो प्लीज सब्सक्राइब तो इस चानल आप लुग दूड्यूस दिए विडियो अगले वीडियो में गला का फोने वाला